प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में Maharashtra दौरे के दौरान एक है तो सेफ है का नारा दिया, लेकिन कथित तौर पर bjp, Ajit Pawar के NCP और शिंदे गुट वाली शिवसेना का Mahayuti गठबंधन Maharashtra में ना तो एक रह पा रहा है और ना ही सेफ। Maharashtra में Mahayuti गठबंधन में फूट की चर्चा सीट शेयरिंग के दौरान से ही सुनने को मिल रही है, लेकिन अब हालात ये हो गए हैं कि Mahayuti गठबंधन के नेता एक साथ मंच शेयर करने को भी तैयार नहीं दिख रहे हैं। bjp के नेता शिवसेना शिंदे गुट के नेताओं का तो प्रचार कर रहे हैं, लेकिन Ajit Pawar की NCP के उम्मीदवारों से दूरी बना ली है, जिससे माना जा रहा है कि मतदान से ठीक पहले इस तरह से मची खटपट से कहीं ना कहीं Mahayuti गठबंधन को ही नुकसान होगा, क्योंकि NCP चीफ और Maharashtra के डिप्टी सीएम Ajit Pawar एक के बाद एक ऐसे बयान दे रहे हैं जिससे गठबंधन पर सवाल खड़े हो रहे हैं, क्योंकि Ajit Pawar के इन बयानों से महाविकास अघाड़ी और Congress को बूस्ट मिल रहा है, जिससे bjp की मुश्किलें बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। तो Maharashtra में मतदान से पहले कैसे NCP चीफ Ajit Pawar बढ़ा रहे हैं bjp की मुश्किलें, अपनी इस रिपोर्ट में इसी पर करेंगे चर्चा। नमस्कार, मैं आकांक्षा और आप देख रहे हैं India Public Khabar. Maharashtra विधानसभा चुनाव के मतदान की तारीख जैसे जैसे करीब आ रही है, वैसे वैसे ही सियासी घमासान तेज होता जा रहा है। दरअसल Maharashtra की 288 सीटों पर 20 नवंबर को मतदान होने को है, लेकिन मतदान से महज कुछ दिन पहले NCP चीफ Ajit Pawar के जिस तरह के बयान सामने आ रहे हैं, उससे अब कथित तौर पर सवाल ये उठ रहा है कि Ajit Pawar किस गठबंधन के साथ हैं, Mahayuti के साथ या महाविकास अघाड़ी के साथ। वैसे सरकार तो अभी भी Mahayuti के साथ ही चला रहे हैं। Maharashtra विधानसभा चुनावों के लिए सीटों का बंटवारा भी Mahayuti के साथ ही हुआ है, लेकिन चुनाव अभियान के दौरान Ajit Pawar Mahayuti से दूरी बनाते हुए भी देखे जा रहे हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की Maharashtra में कई रैलियां हुई, लेकिन Ajit Pawar और उनकी पार्टी के नेता इन रैलियों में दिखाई नहीं दिए। इससे पहले Ajit Pawar ने गौतम अडानी पर बयान दिया था कि वो Maharashtra में bjp और NCP में गठबंधन कराने का प्रयास कर रहे थे, और अब Ajit Pawar ने एक और बयान देते हुए साफ संकेत दिया है कि राज्य में सत्ता संभालने वाले जितने लोगों के साथ उन्होंने काम किया है, उसमें सबसे अच्छी सरकार Congress के नेतृत्व में चली है। दरअसल एक मीडिया इंटरव्यू के दौरान डिप्टी सीएम Ajit Pawar से सवाल किया गया था कि Maharashtra में अब तक सबसे अच्छा नेतृत्व किसने किया, जिसके जवाब में उम्मीद थी कि Ajit Pawar अपने चाचा शरद पवार का नाम लेंगे, जो लंबे समय तक राज्य के सीएम रहे। लेकिन Ajit Pawar ने अपने चाचा शरद पवार का नाम नहीं लिया, बल्कि जो नाम लिया उसने सभी को चौंका दिया। Ajit Pawar ने कहा कि ये एक तथ्य है कि मुझे कई सीएम के अधीन काम करने का अवसर मिला। मेरी राय में Vilasrao Deshmukh, जो दो मौके पर सीएम थे, सबसे अच्छे सीएम थे। हम गठबंधन की राजनीति के युग में हैं। राष्ट्रीय स्तर या राज्य स्तर पर एक पार्टी की सरकार की कोई संभावना नहीं है और Vilasrao Deshmukh ने बेहतरीन तरीके से गठबंधन की सरकार चलाई थी।
आपको बता दें कि Vilasrao Deshmukh Maharashtra Congress के दिग्गज नेता थे। वो जिंदगी भर Congress में रहे, लेकिन उनकी मृत्यु के बाद उनके दो बेटे राजनीति में आए। अमित देशमुख लातूर शहर और धीरज देशमुख लातूर ग्रामीण सीट से चुनाव लड़ रहे हैं। लातूर में देशमुख परिवार का लंबे समय से दबदबा चल रहा है। दरअसल 1999 से लेकर 2014 तक Maharashtra में Congress और NCP ने गठबंधन के तहत सरकार चलाई, जिसके बाद Ajit Pawar का Congress के दिग्गज नेता Vilasrao Deshmukh को लेकर दिए गए बयान के बाद कई तरह की चर्चाएं होने लगी हैं, क्योंकि इससे पहले भी Ajit Pawar सीएम योगी के बटेंगे तो कटेंगे वाले बयान के विरोध में लगातार बयान दे रहे हैं। Ajit Pawar पहले ही सीएम योगी के बयान से किनारा कर चुके हैं, जिसमें उन्होंने कहा था कि यूपी, बिहार और मध्य प्रदेश में लोगों की सोच अलग है, लेकिन ऐसे बयान यहाँ नहीं चलते। मेरी राय में ऐसे शब्दों के प्रयोग का Maharashtra में कोई महत्व नहीं है। हम Mahayuti में एक साथ काम कर रहे हैं, लेकिन हमारी पार्टियों की विचारधारा अलग-अलग है। हम सभी कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पर सरकार चलाते हैं। यह देश के विकास के लिए किया जा रहा है। हम आज भी शिव साहू फूले के विचारों पर कायम हैं। यही नहीं, हाल ही में Ajit Pawar ने बिना सीएम योगी का नाम लिए ये भी कहा था कि किसी को भी हमारे प्रदेश की तुलना किसी अन्य प्रदेश से नहीं करनी चाहिए। Maharashtra के लोगों ने हमेशा सांप्रदायिक सद्भाव पर ध्यान दिया है। कुछ बाहरी लोग आते हैं और इस तरह के बयान देते हैं, लेकिन Maharashtra ने कभी भी सांप्रदायिक भेदभाव को स्वीकार नहीं किया है। वैसे सिर्फ Ajit Pawar ही नहीं, बल्कि Maharashtra के सीएम एकनाथ शिंदे ने भी सीएम योगी के बटेंगे तो कटेंगे नारे का विरोध किया था और कहा था कि Maharashtra में इस तरह की सियासत नहीं हो सकती है। हमारी पार्टी ढाई साल में हुए विकास कार्य और लोक कल्याणकारी योजनाओं को लेकर चुनाव में जा रही है और हम उसी पर चुनाव लड़ रहे हैं। बता दें कि सीएम योगी के बयान का विरोध लगातार उनके ही सहयोगियों द्वारा तो किया ही जा रहा है, लेकिन bjp के खुद के नेता भी इस बयान का विरोध कर रहे हैं। bjp नेता और पूर्व सीएम अशोक चव्हाण ने भी कहा कि बचेंगे तो कटेंगे का नारा सही नहीं है और राज्य के लोग इसकी सराहना भी नहीं करेंगे। व्यक्तिगत रूप से कहूं तो मैं ऐसे नारों के पक्ष में कतई नहीं हूं। मैं वोट जिहाद बनाम धर्म युद्ध जैसे बयानबाजी को महत्व नहीं देता, क्योंकि bjp और सत्तारूढ़ Mahayuti की नीति देश और Maharashtra का विकास है। वहीं पूर्व मंत्री और bjp एमएलसी पंकजा मुंडे ने भी कहा कि मैं इस नारे को सपोर्ट नहीं करती हूं और Maharashtra को इस तरह की राजनीति की जरूरत भी नहीं है। सच कहें तो मेरी सियासत अलग है, मैं सिर्फ इसलिए इसका समर्थन नहीं करूंगी कि मैं उसी पार्टी से हूं। मेरा मानना है कि हमें विकास पर काम करना चाहिए और उसी मुद्दे पर चुनाव लड़ना चाहिए। हमें Maharashtra में ऐसा कोई विषय लाने की आवश्यकता नहीं है। दरअसल Ajit Pawar की NCP हो या फिर सीएम एकनाथ शिंदे की शिवसेना या bjp के नेताओं का उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के नारे से दूरी बनाना हो, इससे कथित तौर पर माना जा रहा है कि इन सभी लोगों का सीएम योगी के बयान से दूरी बनाना इनकी मजबूरी हो सकती है, क्योंकि सभी को लग रहा है कि Maharashtra में सीएम योगी के इस बयान से उन्हें चुनाव में नुकसान हो सकता है और मतदान के दिन वोट भी बट सकते हैं। बता दें कि Maharashtra में जो लड़ाई है उसमें Ajit Pawar के NCP का मुकाबला अधिकांश सीटों पर शरद पवार के NCP से है, तो वहीं सीएम एकनाथ शिंदे की शिवसेना उद्धव ठाकरे की शिवसेना से भिड़ रही है, जबकि 75 सीटें ऐसी हैं जहां से Congress और bjp आमने सामने है। बता दें कि Congress सिर्फ 102 सीटों पर चुनाव लड़ रही है। ऐसे में bjp हो या उनके सहयोगी दल, सभी को लग रहा है कि राज्य की 288 सीटों पर होने वाले विधानसभा चुनाव के मतदान से ठीक पहले Mahayuti को इससे फायदे की जगह नुकसान भी हो सकता है, क्योंकि विपक्ष तो पहले से ही bjp पर हिंदुत्व की राजनीति करके देश को तोड़ने का आरोप लगा ही रहा है। ऐसे में सीएम योगी का ये नारा कहीं ना कहीं विपक्ष को एक बार और मौका दे सकता है bjp के खिलाफ मुद्दा बनाने का, जिसके चलते Mahayuti के अंदर ही सीएम योगी के बटेंगे तो कटेंगे वाले नारे से दूरी बनाई जा रही है। अब ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि सीएम योगी के इस नारे का असर Mahayuti के पक्ष में देखने को मिलेगा या फिर नहीं। फिलहाल इस रिपोर्ट में बस इतना ही। देश और दुनिया की ऐसी तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।